सो फ्रेंड्स आज की ये जो वीडियो है, ये एक अनाउंसमेंट वीडियो है और ये अनाउंसमेंट है बीएससी फिजिक्स के स्टूडेंट्स के लिए। यानी कि वो स्टूडेंट जो अब ट्वेल्थ पास कर चुके हैं और बीएससी फिजिक्स ऑनर्स कर रहे हैं या फिर बीएससी कर रहे हैं और वो फिजिक्स के लेक्चर देखने चाहते हैं तो CONCEPTUAL PHYSICS पे अब वो लेक्चर अवेलेबल होंगे। यानी कि हम लोग बीएससी के लेक्चर्स बनाना शुरू करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, बीएससी में जो पढ़ने का तरीका होता है वो ऐसा होता है कि हम लोग वहाँ अलग-अलग पेपर्स पढ़ते हैं, जैसे कि electricity and magnetism, quantum mechanics, classical mechanics, etcetera etcetera, right. यानी कि हम जो ट्वेल्थ इलेवेंथ में पढ़ते हुए आते हैं वहाँ पर हम लोग क्या देखते हैं कि चैप्टर्स होते हैं। यहाँ हम लोग किसी एक पेपर को थोड़ा सा डीप में पढ़ते हैं, बेस से शुरू करते हैं और एडवांस तक जाते हैं। मतलब ट्वेल्थ से हल्का सा लेवल हाई हो जाता है उसका, ज़्यादा ऊंचा नहीं होता है, बाकी सब कुछ जुड़ा हुआ होता है बेसिक से, ठीक है। तो हम लोग वही लेक्चर बनाने वाले हैं जिसमें कि हम लोग शुरुआत करने वाले हैं क्लासिकल मैकेनिक्स के साथ। अब देखिए बीएससी जो है वो प्राइवेट कॉलेजेस में भी होती है, गवर्नमेंट में भी होती है। गवर्नमेंट का अपने हिसाब से एक सिलेबस होता है, राइट, और हर प्राइवेट यूनिवर्सिटी सिलेबस को अपने हिसाब से सेट करती है, ठीक है। लेकिन जो बेसिक कोर्स होते हैं उसके अंदर जो बेसिक चीज़ें होती हैं वो कुछ सेम रहती हैं। जैसे कि आपका क्लासिकल मैकेनिक्स है, उसके अंदर rigid body, coordinates, Newtonian mechanics, ये सारी चीज़ें जो हैं वो बदली नहीं जा सकती। लेकिन कुछ एक टॉपिक जो होते हैं वो एक्स्ट्रा ऐड कर दिए जाते हैं या फिर कुछ एक टॉपिक जो होते हैं वो माइनस कर दिए जाते हैं, राइट। तो उनको लेकर के हम लोग एक कॉमन सिलेबस चुनेंगे और उसको लेके वीडियोस बनाना शुरू करेंगे। तो आप में से जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो कि अब बीएससी फिजिक्स करने वाले हैं या कर रहे हैं, तो वो इन कोर्सेज को देख सकते हैं और हो सकता है कि वो वीडियोस, वो लेक्चर्स आपके लिए हेल्पफुल साबित हो जाएं, राइट। तो ये जो लेक्चर्स आएंगे ये हमारे नेचुरल जो भी हम एनिमेटेड फॉर्म यूज़ करते हैं उसी में ही आएंगे और ये लेक्चर्स धीरे-धीरे करके एक-एक पेपर को कवर करेंगे। जैसे कि हम शुरुआत करने वाले हैं क्लासिकल मैकेनिक्स के पेपर के साथ, राइट। उसके बाद आगे इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म आ सकता है, क्वांटम मैकेनिक्स आ सकता है, ठीक है। सो ये कोर्सेस हम लोग एक-एक करके बनाएंगे। सब, सबसे पहले आप क्लासिकल मैकेनिक्स की तैयारी शुरू करें। अब अगर आप लोग क्लासिकल मैकेनिक्स पढ़ना चाहते हैं तो एक एडवाइस है मेरी आपको, और वो ये है कि आप इलेवेंथ क्लास का हाथ बिल्कुल ना छोड़ें, क्योंकि इलेवेंथ क्लास के अंदर ही हमारी असली क्लासिकल मैकेनिक्स की शुरुआत होती है। उससे पहले का तो बिल्कुल ही बेसिक है जो आपको सबको पता है, राइट। लेकिन इलेवेंथ क्लास का मजबूत होना ज़रूरी है। तो बेसिकली आप ये समझ लीजिए कि ये इलेवेंथ क्लास का ही थोड़ा सा हाई वर्जन है, बाकी और कुछ भी नहीं है, ठीक है। एक एक चीज़ की थोड़ी सी मैथमेटिक्स ज़्यादा हो जाती है, फॉर्मुलेशन ज़्यादा हो जाती है, बाकी कॉन्सेप्ट्स बिल्कुल वही रहते हैं जो आप लोग पढ़ते हुए आए हैं, और उन कॉन्सेप्ट्स को आप लोगों को और करीब से जानने का मौका मिलता है, ठीक है। तो I hope ये क्लासिकल मैकेनिक्स का कोर्स इसको आप सपोर्ट करेंगे और ये आपके लिए हेल्पफुल साबित रहेगा। ये आपके रिस्पॉन्स पे डिपेंड करता है।
इसके अलावा भी अगर आप लोग कुछ सजेस्ट करेंगे तो हम लोग उस पर ज़रूर काम करेंगे। देखिए, हम लोग कोशिश करेंगे कि हफ्ते में कम से कम तीन लेक्चर्स लेके आए जाएं, क्योंकि देखिए इसके लिए जो टीम बननी थी वो बनी नहीं है, इसलिए मुझे अब इन, इस पर इंडिविजुअली काम करना है। लेकिन मैं कोशिश ये करूँगा कि इसकी लेंथ जो है वो बढ़ा दी जाए, जिससे कम से कम लेक्चर्स में ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक्स और कॉन्सेप्ट्स क्लियर किए जा सकें। सो, मैं ये उम्मीद करता हूँ कि मैं आपकी ज़्यादा से ज़्यादा मदद कर सकूँ और ज़्यादा से ज़्यादा आपको हमारी वीडियोस हेल्पफुल लग सकें, और मैं ये भी उम्मीद करता हूँ कि आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करेंगे। Thank you very much.